हेलो फ्रेंड्स मैंने यह दीपा की स्टेंड बनाया है आप लोग देखिएगा बताईएगा कैसा लग रहा है मैंने यह टू लेयर का बनाया है फैले मैं थृ लेयर का बनाने जा रही थी लिकिन कॉलर कॉमेशन के वजे से मैंने ये two layer कर दिया blue, yellow, blue और फिर जो ये मैंने दीपक बनाए है ये blue और yellow दोनों को combination कर दिया इसलिए मैंने two layer रखा और three layer में height भी थोड़ी जादा हो रही थी और ये जो नीचे वाला दीपक है ये मैंने चौकोर वाला लिया है और बीच में मैंने ये गोल वाले simple दीपक जो होते हैं उनको जोइन करके और फिर मैंने उसी के हिसाब से ये जो उपर वाला दीपक है ये भी मैंने वही चौकोर रखा है और color combination इसी के हिसाब से किया है ये जो पुराने दीपक होते हैं आप इनको यूज कर सकते हो इसमें ये मेरे last year के पड़े हुए थे मैंने उनी को यूज किया ये जो दीपक हैं आप इनको ऐसे जोइन करके फेवी कोल लगा लिजिए फेवी कोल से आप जोइन कर दीजिए ये ऐसे बहुत अच्छे आसानी से ये fix हो जाते है तो उसके बाद मैंने इस पे base coat किया है base coat के बाद में base coat के बाद में आपको जो भी color पसंद हो आप वो color कीजिए और design जो है आपको जो भी पसंद हो design जैसे मैंने ये mirror लगाया है इसके बाद मैंने ये 3D color है 3D से मैंने इस पे dot dot बना दिया है मुझे तो यह डिजाइन बहुत पसंद आ रही है डिजाइन बहुत सारी होती है आप कुछ भी बनातों बनने के बाद सारे अच्छा लगता है मुझे तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है यह मैंने दो बनाए है दो के सेट हैं यह कुछ दर्वाजे के आगे दीपा वली में दोनों को दर्वाजे के आगे रखे बहुत ही सुन्दर लगेंगे प्लीज आप लोग भी ट्राइ करिए का बताईए का कैसे लग रहे हैं मेरे दीपा और सेकेंड डियाइवाई मैंने यह बनाया मेरे यह बैंगल पड़े हुए थे कई सालों से पड़े हुए थे पर इसके डियाइन बहुत ही सुन्दर है तो मैंने इसे फेके नहीं थे तो मैंने इन दोनों बैंगल को जोड़के कड़को जोड़के और यह मेरे पास पड़ी हुई थी यह उपर साइड में मैंने यह लगा दिया इससे इसका लुख बहुत ही सुन्दर आता है और बीच में मैंने यह लीटर सीट गोल्डन कलर की उसी से मैच करती हुए लगा दिया और नीचे मैंने इसके स्टेंड बनाने के लिए क्ले का यूज किया है क्ले से मैंने यह स्टेंड बना दिया और दोस्तों यह आपका जो स्टेंड है यह पर्मानेंटी स्टेंड बन गया आप इसे यूज कीजिए रख दीजिए फिर कोई फेस्टिवल आए तो आप फिर से निकाल के से यूज कर लिए बहुत यह सुन्दर लग रहा है और आप इस हाइट भी हो जाएगी और कलर कॉमनेशन भी हो जाएगा पर मुझे इतनी हाइट चाहिए थी डिजाइन भी इसकी बहुत ही सुन्दर है मुझे हाइट के हिसाब से बहुत ही अच्छा लग रहा है यह यह कैंडल रखने के लिए परफेक्ट है बिल्कुल ज्यादा हाइट आप इसमें यह कैंडल भी रख सकते हो और जो यह सिंपल दीपक होते हैं आप यह भी रख दीजे आप इस दीपक को पेंट कर लीजे आप इसमें आप कोई से भी दीपक यूज कर सकते हैं यह पेंट किये थे मैंने दीपक बनाए थे यह भी कितना सुन्दर लग रहा है और इसके मैचिंग का लगाना है तो आप ये यलो वाला तो ये छोटे दीपक के हिसाब से इसकी हाइट ठीक है फिर थोड़ा हाइट ज्यादा हो जाएगी तो फिर वो लुक नहीं आएगा कोई से भी आप दीपक रख लो या फिर इसी की मैचिंग के आप बना लीजिए वाइट और वोल्डेन बहुत ही सुन्दर लगेगा प्राइट मैचिंग जाएट करें दीपक रख लोगे श्यादान ही जासी तो लोगे चुन्दर श्यादा है प्रयब दीपक रख लोगे वेज़ाट लगेगा के लिगे दोगएगर वागेगा झाल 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 झाल